Hello everyone once again आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ pocketnovel की ही एक स्टोरी review जिसका नाम है Mister Mr Psycho and Mrs Innocent. And इस स्टोरी का जो ऑथर हैं वो हैं लोनली क्वीन एंड इस स्टोरी का टाइटल है। मैंने इस स्टोरी को ट्रेंडिंग नोवेल से पिक किया है तो I hope आपको ये स्टोरी पसंद आए। स्टोरी की बात करें तो हम जो दुआ की माँ हैं वो कुछ कारणों की वजह से दुआ के जो बायोलॉजिकल फादर हैं से डिवोर्स ले लेती हैं। दुआ की माँ का नाम नीलिमा है एंड ये अभिजीत राणा से शादी कर लेती हैं डिवोर्स के बाद। एंड अभिजीत बहुत ही सुलझा हुआ इंसान है एंड इनकी पत्नी की मौत हो चुकी है एंड इनके दो बच्चे भी हैं। एंड ये दुआ से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। अभिजीत के ही बड़े भाई हैं। जो अभिजीत राणा हैं उनके ही एक बड़े भाई थे, मतलब जिनकी मौत हो चुकी है, उन्हीं का बेटा गुरु जो इस स्टोरी का हीरो है। एंड ये बहुत ही गुस्सैल एंड इसे मौत का सौदागर भी कहा जाता है, लोग कहते हैं। अब इस स्टोरी में डिफरेंट बात यह है कि क्योंकि इस स्टोरी में जो दुआ दुआ है उसकी उम्र सिर्फ चौदह साल है एंड जो गुरु है उसकी उम्र सिर्फ इक्कीस साल है। एंड दुआ जो है काफ़ी क्यूट एंड innocent है, ये अपनी उम्र से भी ज़्यादा छोटी है इसकी नाना नादानियों से एंड जो गुरु हैं उसकी उम्र से कई ज़्यादा बड़ा मतलब दिमाग से चालाक एंड डेविल है, माफिया टाइप का। एंड इतनी छोटी उम्र में ही उसने इतना सब कुछ अचीव कर लिया है। इस स्टोरी में suspense है कि एक कि गुरु के जो मम्मी पापा की मौत हो चुकी है वो भी बचपन में ही एंड जिसकी वजह से गुरु इतना क्रूअल है। घर में सब उससे बहुत डरते हैं एंड वो अपने मम्मी पापा का श्राद्ध करने जाता है। तो हमारे अके मतलब हमेशा अकेले जाता है, किसी को लेके नहीं जाता, क्योंकि काशी यानी कि वाराणसी में उसके कई दुश्मन हैं जो हर साल उसे मारने के का प्लान बनाते हैं एंड बहुत मारने की कोशिश भी करते हैं। वह गुरु को हर बार सबको मतलब मात देता है एंड एंड गुरु को क्यों मारना चाहते हैं ये लोग, दुश्मन हैं जो। एंड गुरु के मम्मी पापा की मौत का राज एंड राणा परिवार में और भी कई लोग हैं जिनकी लाइफ में आ, के बारे में बताया गया है, ऑथर ने बताया है। एंड गुरु का दुआ के लिए जो जुनून है ना, मतलब हर हद पार वाला है, जुनूनियत टाइप की स्टोरी है। एंड इस स्टोरी में जो दुआ है वो हमारे गुरु से बहुत ज़्यादा डरती है एंड <clears throat> जो गुरु की फैमिली है उससे तो वो बहुत घुल मिल गई है, लेकिन गुरु से बहुत ज़्यादा डरती है। क्या दुआ जो रघु का गुरु का गुस्सा सह पाएगी हमारी दुआ innocent सी, या गुरु दुआ का मासूमियत से खुद को बदलेगा?
एंड कई राज हैं, suspense हैं, फैमिली ड्रामा भी है इस स्टोरी में एंड रोमांस भी देखने को मिलेगा आपको, fight, action, business rivals and और भी बहुत सारे suspense. एंड uh, अभी इस स्टोरी के सिर्फ और सिर्फ दस एपिसोड ही आए हैं, तो आप इस स्टोरी को जल्दी से जाके पढ़ सकते हैं। एंड मुझे स्टोरी काफ़ी पसंद आई एंड आप मुझे कमेंट बॉक्स में पढ़कर ज़रूर बताइएगा कि आपको स्टोरी कैसी लगी एंड आपको अच्छी लगी या नहीं लगी। बट मुझे ये स्टोरी काफ़ी पसंद आई है, मस्त स्टोरी है एंड आप भी पढ़ सकते हैं। And thank you for watching and subscribe कीजिए मेरे चैनल।